है लो स्टुडेंट्स वेलकम बेक आड़ से ओंलाइन क्लास क्लास एड सब्जेक्ट मैथमेटिक्स विया कंटिनू डिसक्स चपकर थाई तोडिल या डिसकस एक्सेशन 3.2 कुस्ट नमबर थाई हाँ मैं इससे पहले कुस्ट डिसकस किया थे जो अमाल पास एंसाइड एंसाइड करने के लिए एंसाइड की फॉर्मॉल होता है एंगल एंस्टिरें एंगल के सिस्टि अपॉन डिगरी अपॉन एंसाइड नम्मरॉंग साइड की आप हमारे पास इवन टिगरी इससे पहला निया निया पास आट गिवन होती है आम इव लिए जर्टिरें करता हम अब अमारे पास एंगल उन्हें तो नमें एंसेड एंसाइड तो n-key value 510. तो simple formula भी उसक्रेहिए एक्सिरय एंगल एक्सिरय एक्वल टू 360 डिग्री अपॉन नम्मर ओप्सार इन अब देखी हमारे पास गीवन क्या 24 डिग्री इन एक्सिरय एंगल एक्सिरय एंगल 24 डिग्री इन एक्सिरयर एंगल 24 डिग्री इस इपॉन सितीम सेओर दीविए पोन स्ट्राइंग किया उन referred to is ते हो जाएका मरे पास ट्रास्वर करने की एद इतर आजायका मरे पास 360 डिगरी अपन 24 ग टिरीशुटी डिगरी में 24 कर डिवाइब करतें डिवाइब करतें 360 अपन 24 24 बंजा 24, मैनस करें लिए 12, 24, 5 जा 12 कर दिमांत जिया है तो महरी पाद क्या है कि जिस्टिपिती इपने पाद 15 खेंज था कि आए था हुआ ही और कि डिल्ग पास 15 इंद मेंस नंबर उख साइइस सब्सक्रिया हुआ हुल्य साइज अगेंस हैंस 15 says कि इसके बाद हम नेश्ट कुसर कुसर नंबर फोर डिसकस करते हैं क्यों सक्षक्ष। प्रश्ट इंटीर एंगल आपके पास गीवन है तो फर्स्ट इसके लिए के सोलिशन देखते हैं जब आपके पास इंटीर एंगल हो तो बाद टी में से मायनस करके फर्स्ट हम एक्स्टिर एंगल करने के लिए करेंगे फिर इंटीर एंगल एक्सट ट्रेंगल यह आपको याद रखने हैं और इंटीर एंगल की वन है तो सबसे पहले आपके आपके लिए जो इत्तिरेंगल को माइनस करके आए लोग आपर पास एक्स्टीरेंगल होगा यहां पर आए अब आप यूज कर लें हाँ मैंने साइज एक्स्टीरेंगल अम्हारे पास फॉर्मुला एक्स्टीरेंगल एंगल इसक्टीरेंगल एक्स्टीरेंगल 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 एक्स्टीरेंग का लिए जाए कर दिवाइड करतें इस किष्टी का डिवाइड कर्थें सब्सक्राइब कर थोंटी फोर थैंपस्ने नमबर ओफ साइड्स सब्सक्राइब सार्वन्टी पोवं रिवर तोरि में उसकी नम्बर ओपस्सेज़ी करें इसे अपको विश्चान आटेंट करने वाधियर तो आप कर सकते हो ऐसे सब्सक्राइब हो गें लेकिन फॉर्मुले को आपको याद रखना हो व्याद में रखना है कि पुश्चन क्या हो है